जेहन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज की इस special वीडियो में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपसे डिसकस करने वाले हैं कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट यानि कि जो हम कैंटीन से लिक्विर और ग्रोसरी स्टोर खरीते हैं उससे संबंदिते एक बहुत बड़ी निज निकल कर आई है और इंडियन आर्मी के आर्मी हेड़कॉर्टर ने एक official letter जारी किया है जो कि एक जून की डेट में sign हुआ है आगे की वीडियो में मैं आपको ब लेटर में दिखी हुई एक एक चीज बताऊँगा तो दोस्तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो तो दोस्तो आप देख सकते हैं Integrated Headquarter Ministry of Defense यानि की आर्मी हेड़कॉर्टर के तरफ से एक जून को एक letter जारी किया गया है और ये जो है दोस्तो policy letter है ठीक है आप देख सकते हैं हाँ पर एक जून के लिए ये letter जारी किया गया है और ये policy letter है ठीक है तो इसमें दोस्तो साब साब लिखा हुआ है पर्चेस आफ ग्रोसरी एंड लिक्वेर फ्रॉम यूर्सी तो आप इस letter का जो हुआ हो मतलब समझ चुके होंगे थोड़ा बहुत कि ये letter किस बारे में है तो दोस्तो जैसे कि हम Indian Army Air Force और हमारे लिए जो CHD याने कि केंटिन इस्टोर डेपार्टमेंट से हमारे लिए जो सुगधाएं मिलती है याने कि ग्रोसरी आइटम और लिक्वर आइटम हम हम खरीते हैं तो उससे समझने ये news है ठीक है तो दोस्तो news क्या है आप देख लीजिए इस letter को पढ़के मैं आपको बताता हूं और उसके बाद में इसके बारे में मैं आपको अच्छे से समझा हुआ ठीक है तो यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तो तो यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर लिखा हुआ है अपना जो कोटा है वो खरीच सकते है ठीक है यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है फ्रॉम एन यूर्सी नो यूर्सी विल डिनाई सेल अफ ग्रोसरी एंड लुकल तो एन इंटेटल सीएजडी वेनिफिसरी वोल्डिंगे बैलेट सीएजडी स्मार्ट कार्ड इस पॉलिसी बिल बी रिब्यूट आफ्टर सिक्समेंथ ठीक है बेजड उन सक्सिस अफ दो प्रोजेक्ट तो दोस्तों साफ साफ इस लेटर में यह बताया गया है कि अगर आपके पास में चीएजडी के कार्ड है और आप किसी भी चीएजडी में जाते हैं तो कोई भी प्रोजेक्ट के लिए एक दिसमबर 2030 को जो है वो फिर से रिवाइस किया जाएगा अगर यह प्रोजेक्ट सक्सिस्फुल रहा तो क्या होगा आपके लिए इस प्रोजेक्ट को लाइफ टाइम कर दिया जाएगा मतलब जैसे अभी हम किसी भी चीएजडी में जाते हैं ग्रोसरी तो मिल जाती है लेकिन लिक्ट के लिए जो है वो चीएजडी मना कर देती है कि भई हम तो अपने उनिट को ही देंगे और किसी बाहर बाले को हम नहीं देंगे तो यहाँ पर लिखा गया है कि कोई भी चीएजडी है वो किसी भी स्मार्ट कार्ट धारक के लिए चीएजडी से लिक्विर प्लेस ग्रोसरी आटम देने से मना नहीं कर सकती है ठीक है साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तो आर्मी हेटकॉर्टर के लेटर है अगर इस लेटर के आपको कॉपी चेंग है तो मेरे टेलिग्राम चैनल सिवा ओंलाइन क्लासे से आप इसको डाउन्डोड कर सकते है ठीक है चलिए उसके बाद दोस्तो तीसरा पॉइंट का है तीसरा पॉइंट आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है तो यह जो दोस्तो अभी फैसलिटी है जो प्रोजेक्ट है वो ओनली फॉर सर्विंग पर्सनल के लिए है रिटेर्मेंट जो जा चुके हैं हमारे फोजी भाई उनके लिए इससे कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला है आगे जाखर जो यह प्रोजेक्ट सफल हो जाएगा तो हो सकता है कि जो एसम है याने कि एक्स सर्विसमेन है उनके लिए भी यह फैसलिटी लागू कर दी जाए ठीक है चोथे में दिया गया है दोस्तों कि the content of this letter may please be disseminated to all formation units, URCs for strict compliance and wide dissemination to beneficiaries ठीक है तो लिखा गया है भई कि इस letter के content है इस letter में जो बताया गया है उसके रही ज़्यादा से ज़्यादा उसकी policy की जाए ठीक है तो दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही था और आपको बस इतना सा बताना था कि आज के बाद में इस वीडियों को देखने के बाद में आप जहां भी जाएं जिस भी CHD में जाएं आप बहां से अपना grocery प्लस liquor store जो है वो खरीद सकते हैं आपको कोई भी CHD अगर मना करती है तो आप इस letter को हमारे टेलिग्राम चैनल से डाउन्डोड करके उस CHD का जो CHD हबलदार होता या फिर CHD जी होता है उनको आप दिखा सकते हैं कि भई आर्मी हेटकोर्टर का ये letter है आप हमें मना नहीं कर सकते हैं हमारा जो कोटा है जो व आपके लिए इसी तरह से जो वीडियो लेकर आता रहता है तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे एक और ऐसे ही वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जैहन जैवारत